हेलो फ्रेंड्स आज फिर से एनिटाइम जीके फ्रेमली में स्वागत है आज मैं आप लोगों के बीच जो है जीके का एक बहुत ही महत्पुन टोपिक जो की उपराश्टपती से समंधित है उसका चर्चा मैं आज इस विडियो में कर रहा हूँ जैसे की आपको याद करने का ट्रीक है यहाँ पर उपराश्टपती इसे समंधित अनुछेद जो होता है उपर राश्टपती से समंधित अनुछेद की चर्चा 60 से लेकर 70 तक होता है लेकिन यहाँ पर कुछ अनुछेद ऐसा है कि जो सिरियल है उसको याद करने का ट्रीक है उसका उसका निकास उसका निकास सनी भगवान है उसका निकास सनी भगवान है तो उसे होता है उपर राश्टपती उपराश्टपती की चर्चा अनुछेद जो है 63 में किया गया है उपराश्टपती का चर्चा अनुछेद 63 में किया गया है यहाँ पर 100 मतलब होता है सवा मतलब होता है सभापती जैसे की उपराश्पती राश्वा का सभापती होता है तो उसका चर्चा जो है अनुछेद 64 में करता है उसी परकर है कि का यहां पर जो है का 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 मतलब होता है कार्जकाल का चर्चा जो है कार्जकाल का चर्चा जो है कार्जकाल का चर्चा अनुछेद 65 में है उसके बाद जो है नी से होता है निर्वाचन निर्वाचन की चर्चा जो है आपको अनुछेद 66 में करता है अनुछेद 66 में निर्वाचन यहां पर नी से होता है निर्वाचन उसका चर्चा जो है अनुछेद 66 में करता है उसी पड़कार होता है यहां पर सबी का है यहां पर का मतलब होता है यहां पर होता है इस का Çरचा जो है अनुछिद 63 में करता है इसी ट हैपस यहां पर सवा मतलब होता है समखेश जैसे की सुवा मतलब होता है सामय, सामय का चर्चा जो है आपको अनुच्छिद अनसट में करता है कि राष्ट जैसे की उपराष्ट पती का कार्जकल होता है पांच वर्स का तो उसका चर्चा जो है इसी अनुच्छिद में करता है अनुच्छिद अनसट में अनुच्छिद आनुछेद के तहद ही इसी टैप से यहां पर आपको स्वा मतलब समय होता है यह स्वा का मतलब होता है सपत की चर्चा जो है ना सपत की चर्चा अनुप राष्ट पती का जो सपत दिलाया जाता है राष्ट पती के दुबरा तो उसका चर्चा जो है अनुछेद 69 में करते हैं उसी टैप से आपको यहाँ पर नी मतलब होता है नी मतलब होता है निर्वहन इसका निर्वहन जो है अनुछेद सत्तर में करते हैं इसी टैप से आपको यहाँ पर याद करना है अगर यहाँ पर मैं फिर से एक बार बता देता हूं उसी पर करते हैं जैसे कि उ मतलब होता है उ अनुछिद 64 में करते हैं उसी टैप से का मतलब होता है कार यह उसका क्या क्या कार्ज है उपराश्टपती का तो उसका चर्चा अनुछिद 65 में करते हैं उसी परकार से है निरवाचन मतलब निरवाचन जो है अनुछिद 66 में करते हैं का मतलब होता है कार्ज काल उसका कार्ज अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक एंड सस्क्राइब करना न भूले धन्यवाद